बाई साब बॉलिवुड के कुछ ऐसे जाने माने नाम भी है जिन्होंने अपनी खुजलियां मिटाने या कहें जादा पैसा कमाने के चक्कर में बाप बेटी के रिष्टे तक को बदनान करने में कोई कसर नहीं छोड़ी तो कई ऐसे भी नमूने हैं जिन्होंने फेमस होने के चक्कर में सारी हदे तो पार कर ही डाली साथ ही साथ अपने गंदे रवईये और महाबकवास बिहेवियर की वज़ा से आम लोगों के माइंड्स को बुरे तरीके से वाईरस की तरह इंफेक्ट किया तो कई ऐसे भी हैं जिन्होंने सब्भेता और संसकार का चोला पहन भोली भाली जंता को बेहत लंबे समय तक मुर्क बनाया और फिल्मे बना बना तरोडों भी कमा लिये लेकिन जब इनका गंदगी भरा नकाब हटा तो उन्हीं आम लोगों की इनकी असलियते जान तोते उ समय में बॉलीवुड के बेहत कॉंट्रोवर्शियल डिरेक्टर रह चुके महेश भट जिन्होंने गजब के टोपी बाजो वाले कांड तो किये ही थे जिसमें सही एक कांड ऐसा भी था जिसके वज़े से आज भी लोग इनके नाम पर थूकते हैं इन्होंने बाप बेटी क के साथ अंग्रेजी में बोला जाए तो स्मूच करते हुए का पोस्टर रिलीस तो किया ही था जिसने कम बवाल तो मचाया नहीं था उसके बाद इन्होंने ये बयान भी दे दिया कि अगर मेरा बस चले तो मैं पूजा भट से ही शादी कर लूँ और इनकी इसी हरकत की वज हो तो जब ये धीरे धीरे इंडस्री में अपने पैर पसारने के प्रयास कर रही थी तो इसने किस लेवल का गंद फैलाया था कितनी बड़ी बड़ी कॉंट्रोवर्सियां कर आम लोगों का कैसा फुद्दू बनाया था ये तो आप सभी लोग आज भी नहीं बूल और ऐसा नहीं है कितना कुछ करने के बाद अब कहीं जाकर इन में कुछ बदलावाएं हैं दरसल ये आज भी उसी सेम डेडिकेशन के साथ अपने गंद फैलाने वाले फेवरेट काम में लगी हुई है उसी के बाद बॉलिवुड की टॉप एक्ट्रिस में से एक जो ड्रक् करमें फसने के बाद अभी फिलाल अपनी हरकतों से कुछ हद तक बाज आई है लेकिन पहले इनके भी करमकांट अलग ही लेवल के थे भाई साब विजे मालिया के बेटे के साथ कैसे ये भरे स्टेडियम ओन कैमरा चुमा चाटी करते पकड़ी जाती थी ये भी आप सबी ल पर आप लोग क्या सोचते हैं आप अपनी राय मुझे कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल भी न भूलें अगर आप अभी तक हमारे चैनल के साथ जुड़े हुए नहीं है तो जुड़िये ना भाई साब जुड़ करके हमारी आवाज और बुलंद करिए मैं मिलता हूँ